दोस्तों, आज की जो रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि अगर आप इसे एक बार इस्तेमाल करोगे तो पहले बार के ही इस्तेमाल से आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। कैसा भी दर्द हो, घुटने का दर्द हो, कंधे का दर्द हो, एड़ी का दर्द हो, कमर का दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, सब गायब हो जाएगा। अगर आप मार्केट से बहुत सारे तेल, दवाइयाँ लाकर लगा चुके हो और बिल्कुल भी आराम नहीं मिल रहा है तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा तेल जो कि आयुर्वेदिक है, घर की नेचुरल चीज़ों से बना है और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। बहुत पुराना नुस्खा है, वही मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो video जरा सा भी पसंद आता है तो video को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा बाबा जी की इसी तरह की अच्छी अच्छी रेमेडी देखने के लिए, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुँचने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पर प्याज। तो जो जो चीज़ें मुझे चाहिए वो मैं आपके लिए सारी बता रही हूँ, आप चाहें तो उसे नोट भी कर सकते हो। तो सबसे पहले हम प्याज को छील देंगे और बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। और इसे लगाने का एक बहुत ही अच्छा तरीका जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, इसलिए video को बिना स्किप किए हुए ध्यान से देखिएगा, जिससे आपको तुरंत के तुरंत पहले दिन में ही फ़ायदा पहुँच जाएगा। प्याज के बाद मैंने यहाँ पर ली है लहसुन तो लहसुन की तीन चार कलियाँ आपको लेनी है और इस तरह से कट कर लेना है। लहसुन और प्याज घुटनों के दर्द के लिए, एड़ी के दर्द के लिए, कंधे के दर्द के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। आप इसे ज़रूर से इस्तेमाल करें और जो भी मैं चीज़ें आपको बता रही हूँ, कोई भी स्किप आपको नहीं करनी है। अगली जो चीज़ ली है, वो ली है मैंने यहाँ पर लौंग और काली मिर्च। तो चार पाँच आप लौंग ले लीजिए और छह सात दाने आपको काली मिर्ची के ले लेने हैं। यहाँ पर जो भी मैं चीज़ें ले रही हूँ, वो सारी की सारी गर्म है और हमारे हड्डियों के दर्द के लिए खींच के बाहर निकाल देंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ली है कच्ची हल्दी। ये मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो घर वाली जो हल्दी होती है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर कच्ची हल्दी है तो आ, मतलब कोशिश करिएगा कि आप ये कच्ची हल्दी ही लें। अगली जो चीज़ ली है वो ली है मैंने एक चम्मच मेथी दाना। जी हाँ, वही मेथी दाना जो हम अपनी किचन में रखते हैं, सब्जियों वगैरह में यूज़ करते हैं। बहुत ही कमाल का रिज़ल्ट है इसका। ठीक है, आपके जितने भी दर्द हैं इनको खींच कर बाहर निकालने में मेथी दाना जो है बहुत ही ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है। और इसके बाद हमें लेना है अजवाइन। आप सभी लोग जानते हैं अजवाइन भी बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है और चाहे कैसा भी दर्द हो, ये सारी चीज़ें उसे जड़ से खत्म कर देंगी। घरेलू नुस्खा है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, आप यूज़ करोगे ना तब आपको पता चलेगा। तो चलिए पहले देखते हैं कि इसको मैं कैसे बनाने वाली हूँ।
अब अगली जो चीज लेनी है हमें वो है यहाँ पर सरसों का तेल। आपको सरसों का तेल ही लेना है, इसके अलावा और कोई भी तेल आप सोचे ये कि नारियल का ले लूं या घी ले लूं या तिल का ले लूं, नहीं, आपको सरसों का ही तेल लेना है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, गैस को जलाएंगे और इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। और जैसे ही आपका तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसके बाद इसके अंदर डालेंगे हम यहाँ पर अजवाइन। गैस को आपको बिल्कुल कम रखना है, इसको हमें जलाना नहीं है। इन सारी चीजों को हमें धीमी आंच पर हल्के हल्के से पकाना है, जिससे कि ये सारा अपना असर तेल के अंदर छोड़ दे। अब जैसे ही ये पक जाएगी, इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे मेथी के बीज। तो आप चाहें तो लिख लीजिए, ऐसा मत कीजिएगा कि पहले लहसुन डाल दें, इसके बाद आप प्याज डालें, इसके बाद आपको आ, मतलब अजवाइन डालनी है। ठीक है, तो इसका भी एक क्रम है कि किस तरह से क्या चीज आपको डालनी है, तो आप चाहें लिख सकते हैं। इसके बाद हम लहसुन डालेंगे और लहसुन को भी हल्का सा हम भून लेंगे। लहसुन जब अच्छे से भून जाए, इसके बाद जो काली मिर्च के दाने हैं वो इसके अंदर डाल देने हैं। देखिए video को जरूर से शेयर कर दीजिएगा, लाइक करते जाइएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस तरह की अच्छी अच्छी होम रेमेडी के लिए। इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लौंग, जो हमने पहले ही निकाल के रखी थी। और इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है प्याज, तो प्याज को हम डाल देंगे। ठीक है, और इसको भी बढ़िया से हमें भून जाने देना है। और इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे यहाँ पर हल्दी। ठीक है, तो हल्दी इसको डाल देते हैं और इसको भी धीमी आंच पे धीरे धीरे भुनने देते हैं। ठीक है, इस तरह की देखिए हल्दी आपको मार्केट में मिल जाएगी, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। अब बस इन सारी चीजों को थोड़ा सा हम और भूनेंगे, जिससे जो प्याज है ना वो भी अच्छे से पक जाए और अपना पूरा असर इस तेल में छोड़ दे। अभी देखिए गैस को मैं कर दूंगी बंद और इस तेल को हल्का सा गुनगुना होने देंगे। मतलब जब ये हल्का सा गुनगुना रह जाएगा ना, तब हम इसको छान लेंगे। ये देखिए दोस्तों, तेल हमारा यहाँ पर गुनगुना रह गया है। ठीक है, पूरी तरह से इसको हमें ठंडा नहीं करना है। अगर ठंडा हो जाए तो जिस तरह से लगाने के तरीके मैं बता रही हूँ आपको, तो आप दोबारा से भी इसे गुनगुना कर सकते हैं। तो बढ़िया से इसे दबा दबा कर सारा तेल देखिए यहाँ पर हमारा निकल के आ चुका है। तो चलिए अब मैं बताती हूँ आपको कि किस तरह से आप इसे यूज करोगे। तो इस तेल को आपको रात में लगाना है जब भी आप सोने जाओ। तो यहाँ पर देखिए आपको ले लेना है आटा। अब आटे में से हम थोड़ी सी लोई इस तरह से तोड़ लेंगे और इसको इस तरह से लंबा लंबा कर लेंगे। और इसके बाद आप क्या कीजिए, अपने घुटनों के चारों ओर इसको लगा दीजिए। तो इस तरह से आपको एक घेरा बना देना है आटे का। आपके घुटनों से चाहे कट कट की आवाज आती हो, बैठ के आप उठ नहीं पाते हो, चल फिर नहीं पाते हो, पहली बार आप इस्तेमाल करेंगे ना तभी आपको फर्क इसका दिख जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर घुटनों के चारों ओर आटे को लगा दिया है। तेल हमारा हमें गुनगुना लेना है, ध्यान रखिएगा गर्म नहीं, गुनगुना बोल रही हूँ, इतना कि हाँ आप सह पाए। इसके बाद तेल को आपको घुटने के ऊपर डाल देना है।
अब आपको अपनी उंगली की सहायता से बढ़िया से इसकी मसाज करनी है। ठीक है, देखिए तेल एक तो गुनगुना है, ऊपर से आयुर्वेदिक जैसे हमने तैयार किया है, सारी चीज़ें गर्म है। लगाते लगाते आपको इसका फ़र्क खुद महसूस होगा। इसको लगाने के बाद ये जो आप तेल देख रहे हैं ना, ये आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। जितनी भी आपके घुटनों में कट कट की आवाज़ होती होगी, आप देखते हैं जैसे ही हम बैठते हैं, उठते हैं, कट कट की आवाज़ आती है, या फिर आप चल नहीं पाते हैं, ठीक है, बैठने के बाद उठ नहीं पाते हैं, कंधों में दर्द है, एड़ी में बहुत दर्द है, सारे दर्द इस तेल से बिल्कुल खत्म हो जाएँगे। इसके बाद ये देखिए, यहाँ पर आपको ये जो तेल है, इसको इस तरह से चम्मच से वापस से जिस भी कटोरी
या बॉटल वगैरह में आपने ये तेल करके रखा है ना, उसी में वापस से कर लेना है। ठीक है, और आटे को आप उठाकर रख दीजिए, फ्रिज में रख देंगे तो दो तीन दिन आपका आटा भी चल जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह से आपको इसको छुड़ा लेना है और छुड़ाने के बाद ये जो घुटने पे तेल लगा हुआ है ना, इसको बढ़िया से मसाज कर देनी है। ये देखिए, इस तरह से बढ़िया से आप खूब अच्छे से मसाज कीजिए, बिल्कुल आपके घुटने तक अंदर तक जाएगा ये तेल। ये देखिए, अब यहाँ पर ना एक चीज आप ध्यान रखिएगा, ऐसा मत करिएगा कि तुरंत के तुरंत आप पैर धुलने के चक्कर में ठंडा पानी इसके ऊपर डाल दें। ठीक है, देखिए हमने जो तेल लिया है वो भी गुनगुना है, सारा का सारा जो चीजें हमने डाली है इसके अंदर वो सारी की सारी क्या है ना गर्म है। अब तुरंत आप ठंडा पानी इसको डालोगे ना तो आपको परेशानी बढ़ जाएगी। इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ रात में सोते टाइम जब भी आप सोने जाए ना तब आप ये प्रक्रिया कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से आपको अच्छे से तेल को लगा लेना है और इसके बाद कोई भी गर्म कपड़ा ले लीजिएगा, तौलिया ले लीजिएगा, कोई भी स्वेटर हो पुराने, ठीक है, कोई भी गर्म चीज मतलब जिससे आपका घुटना अच्छे से कवर हो जाए, ठीक है, ऐसा कोई चीज आप बना लीजिएगा और इस तरह से अपने घुटनों को कवर करके आपको सो जाना है। सो जाइए, रात में सुबह उठिए, ठीक है, आप देखेंगे ना इतना अच्छा आपको रिजल्ट इसका मिलेगा कि आप खुद हैरान रह जाओगे, कमेंट जरूर करोगे, क्योंकि ये जो तेल है कोई ऐसा वैसा तेल नहीं है, बहुत ही बढ़िया तेल है, सारी की सारी चीजें गर्म हैं जो सारे दर्द को ना निचोड़ के रख देंगी। तो इस तरह से लगाने के बाद आपको सुबह उठना है और सुबह उठने के बाद आपको ये देखिए इस तरह से जो भी पट्टी आपने बनाई है, कपड़ा बनाया है, उसको खोल कर रख देना है। दोबारा से फिर से आप शाम को उस कपड़े को यूज कर सकते हो और बस इसके बाद आप नहा लीजिए, ठीक है, जैसे भी आप सुबह नहाते हो आप नहा के अपना काम कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये रेमेडी आपको बहुत पसंद आई होगी, तो जरूर से इस्तेमाल कीजिएगा। कौन सी जगह से ये video देख रहे हैं ये कमेंट करके जरूर बताएगा और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह की अच्छी अच्छी रेमेडी देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक जुड़े रहिए आपके अपने चैनल से। Thanks for watching, bye bye everyone.